Everyone, welcome back to my channel Colourful Threads. तो मैं हूँ रिमझिम और एक बार फिर से लेके आई हूँ आप लोगों के लिए बहुत ही खूबसूरत सा एक आइटम, baby project है ये। अभी रिसेंटली मैंने एक sweater अपलोड किया है, बेबी sweater. बहुत ही खूबसूरत और प्यारा सा sweater बनके रेडी हुआ था और आप लोगों ने बहुत ज़्यादा पसंद भी किया है। आज के वीडियो में मैं उसी की मैचिंग Cap बनाने वाली हूँ। बहुत ही प्यारा सा, बहुत ही खूबसूरत सा डिज़ाइन है, बिल्कुल सिंपल। सो अगर आप एक बिगनर भी हैं तो आप उसे इजीली बना लेंगे। तो सबसे पहले मैं बता दूं आपको कि मैंने इसमें दो कलर की ऊन को यूज़ किया है। बराबर बराबर आपको दोनों में ऊन लगेगी। पूरा प्रोजेक्ट मैं अभी आपको दिखाने वाली हूं और कितना ग्राम ऊन लगा है दोनों आइटम को बनाने में वो भी बताऊंगी। सो इन दोनों के बाद आपको चाहिए हो गई क्रोशिया हुक, जो कि मैंने आठ नंबर की क्रोशिया हुक को यूज़ किया है। थ्री एम एम की क्रोशिया हुक, अगर एम एम में बताऊँ तो थ्री एम एम है। वूल जो है वो मैंने ओसवाल माइक्रो की वूल को यूज़ किया है और ये थ्री प्लाई वूल है। बहुत ही सॉफ्ट है, बेबी के लिए बिल्कुल परफेक्ट है। अगर आप कोई भी baby project बना रहे तो इस वूल से बना सकते हैं। बहुत ही अच्छा प्रोजेक्ट और बहुत सॉफ्ट प्रोजेक्ट बन के रेडी होता है। तो पहले मैं दिखाती हूँ आपको कि मैंने क्या बनाया है, फिर उसका मेज़रमेंट की कितनी ऊन लगी है। तो आज के वीडियो में मैं आपको ये Cap बताने वाली हूँ। बहुत ही खूबसूरत और प्यारी सी Cap है जिसकी आप ग्रिपिंग देख सकते हैं। तो सबसे बड़ी चीज़ जो आप लोग गलती करते हैं ना Cap बनाने में, उसकी ग्रिपिंग ठीक से बन के रेडी नहीं होती है, जो कि बच्चे के हेड में टाइट होती है। बट आज मैं जो भी पैटर्न आपको बताने वाली हूँ उसकी ग्रिपिंग काफ़ी अच्छी है। तो यहाँ से बच्चे को बिल्कुल भी ये टाइट नहीं होगी। आप देख सकते हैं इसकी ग्रिपिंग कितनी ज़्यादा अच्छी है। ऊपर मैंने पॉम पॉम नहीं लगाया है, बट अगर आप लगाना चाहते हैं तो पॉम पॉम भी लगा सकते हैं। शेप आप देख सकते हैं Cap का कितना खूबसूरत आ रहा है, बिल्कुल राउंड। और यहाँ से ग्रिपिंग की वजह से हल्का सा इस जगह पे आ, जो है वो आपको थोड़ा सा ऊपर से कम लग रहा होगा, बट अगर आप खींचेंगे तो ये देखिएगा कितनी अच्छी इसकी ग्रिपिंग है। सो ये जो मैंने Cap बनाई है वो इसके मैचिंग की बनाई हुई है। sweater ऑलरेडी अपलोडेड है, अगर आपने नहीं देखा है तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। ये sweater मैंने अभी रिसेंटली ही अपलोड किया है। आ, sweater भी six month to one year baby के लिए ही बन के रेडी हुआ है। आ, दो कलर बराबर बराबर इसमें ऊन लगी है। बाकी चीज़ें आपको sweater के वीडियो में मिल जाएगी। आज के वीडियो में मैं बता देती हूँ आपको कि इन दोनों को प्रोजेक्ट को बनाने में कितनी ऊन लगी है। अगर आप बनाना चाहते हैं तो दोनों एक साथ भी बना सकते हैं, बट अगर आप सिर्फ Cap बनाना चाहते हैं ना तो उसके लिए भी मैं बता दूँ कि यहाँ पे सिर्फ आपको छियालीस ग्राम ऊन लगेगी इस Cap को बनाने में, जो कि आपको बराबर बराबर साइज़ में ही लेना है। और अगर आप दोनों प्रोजेक्ट बनाना चाहते हैं तो आपको लगने वाली है Two hundred forty three gram ऊन मीन्स दो सौ पचास ग्राम ऊन में आप दोनों चीज़ें बना के रेडी कर सकते हैं। तो कैसा लग रहा है आपको प्रोजेक्ट मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर पसंद आ रहा हो तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। आप लोगों की लाइक से काफ़ी ज़्यादा मोटिवेशन मिलती है। और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियोस को शेयर करिए जिससे कि बहुत जिनको ज़रूरत हो उन तक ये वीडियो पहुंच सके। तो चलिए फिर आज का वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं। चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं।
तो सबसे पहले मैं यहाँ पे इसका नीचे का पार्ट बनाऊंगी, नीचे से स्टार्ट करना है। तो इसमें टोटल नौ चेन बना के रेडी करेंगे। एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, नौ चेन बनाएंगे। लूप लेंगे, <clears throat> sorry starting के दो सिंगल सॉरी चेन को स्किप करना है। थर्ड नंबर वाली चेन में डालेंगे और यहाँ पे एक हाफ डबल क्रोशिया बना लेंगे। अगेन लूप लेंगे, नेक्स्ट वाली में हाफ डबल क्रोशिया। तो टोटल यहाँ पे आठ, पहली जो दो चेन है वो पहली आपकी हाफ डबल क्रोशिया होगी और इसके बाद सब में एक एक हाफ डबल क्रोशिया बना के रेडी करेंगे। आठ हाफ डबल क्रोशिया बनेगी। बट अगर आप थोड़ा सा चौड़ा बॉर्डर बनाना चाहते हैं तो और भी ज़्यादा चेन बना के बना सकते हैं, जितना भी चौड़ा आपको चाहिए। या फिर आप किसी बड़े के लिए बना रहे हैं, बड़ा साइज़ बना रहे हैं तो आप इसे बारह चेन से या फिर चौदह चेन से भी बना सकते हैं। तो इससे थोड़ा सा चौड़ा आपका बन के रेडी होगा। तो इस तरह से मैंने इसमें बना के रेडी कर लिया है। टोटल एक दो तीन चार पाँच छः सात और ये दो चेन जो हो गई हमारी ये आठ। ठीक है, एक चेन बना के वर्क को टर्न कर लीजिए, लूप ले लीजिए और अब देखिएगा ये आपको ऊपर चेन्स दिख रही होंगी, यहाँ पे ये पूरी चेन्स दिख रही हैं। तो इसी चेन में आपको जनरली हम लोग वर्क ऐसे करते हैं तो ऐसे नहीं करना है। ये जो ऊपर आपको चेन दिख रही है ना, ये देखिएगा इसके पीछे वाला हिस्सा जो है इसे हमें लेना है और यहाँ पे एक हाफ डबल क्रोशिया बना लेनी है। अगेन दूसरी वाली का भी पीछे वाला जो हिस्सा है वो लेना है और एक हाफ डबल क्रोशिया यहाँ बना लेनी है। फिर से नेक्स्ट वन का पीछे वाला ही हिस्सा लेंगे और एक हाफ डबल क्रोशिया। तो सब में आपको इसी तरीके से पीछे से आ, उठाते हुए लूप को हाफ डबल क्रोशिया बना लेनी है। हर बार आपकी आठ डबल क्रोशिया ही बन के रेडी होगी। तो इस तरह से ठीक है, सात बन के रेडी हो गई। अब आठवीं में ये जो दो चेन बनाई है हमने, तो इसमें जो सेकंड नंबर वाली चेन है इस सेकंड नंबर वाली चेन में डालेंगे और एक हाफ डबल क्रोशिया यहाँ बना लेंगे। अगेन एक चेन बना के वर्क को टर्न करेंगे। फिर से ये आपको ऊपर की चेन्स दिख रही हैं, लूप लेंगे और चेन के पीछे वाले पार्ट में डालेंगे हाफ डबल क्रोशिया। अगेन पीछे वाले लूप में डालेंगे हाफ डबल क्रोशिया, इसी तरह से सारे लूप्स में हमें पीछे के पीछे वाले लूप्स में डालना है और हाफ डबल क्रोशिया बना लेनी है। पूरे जो हेड की पट्टी बनेगी, मीन्स जो आपकी Cap की पट्टी बनेगी, उसमें जो ग्रिपिंग आती है फ्रेंड्स वो इसी की वजह से आती है। थोड़ा सा इलास्टिक जैसा पैटर्न बन के रेडी होता है और बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट बन के रेडी होता है। तो इस तरह से हमने बना लिया, एक दो तीन चार पाँच छः सात और एक यहाँ पे लास्ट वाले में बनाएंगे, हो गई आठ। ठीक है, फिर से एक चेन बनाएंगे, वर्क को टर्न करेंगे, लूप लेंगे और ये जो चेन्स दिख रही हैं इसमें पीछे वाले लूप में डालेंगे और हाफ डबल क्रोशिया बनाएंगे। तो इस तरह से आपको बनाते जाना है। ये जो लुक आएगा आपका देखिएगा कुछ इस तरीके का आएगा, आगे और पीछे से। ऐसे ही आपको लंबी पट्टी बनानी है, जितना भी बड़ा हेड है, जितना भी आपको बनाना है उससे थोड़ा सा छोटा, मीन्स अगर आ, आपको टोटल बारह इंच बनाना है तो साढ़े ग्यारह या ग्यारह इंच तक की बना लीजिए, क्योंकि ये स्ट्रेच भी होता है हल्का सा। तो बना के मैं पूरा रेडी कर लेती हूँ फिर। तो ये देखिए यहाँ मैंने इसमें इतना लंबा इसको बना के रेडी कर लिया है और अब आ, इसे हमें ऐड करना है, पूरा ये इसको राउंड बनाना है। ठीक है, ऐसे ये हेड के बराबर है, जितना भी आपका बेबी का हेड हो, जितना भी आपका अराउंड मीन्स उसके चारों तरफ का हिस्सा हो, उससे थोड़ा सा छोटा बनाना है क्योंकि ये स्ट्रेचेबल होता है। ये देखिएगा आराम से इजीली चला जाएगा।
तो इसमें मैंने जो रोज़ बनाई है ना वो दो चार छः आठ दस बारह चौदह सोलह अठारह बीस बाईस चौबीस छब्बीस अट्ठाईस तीस बत्तीस और एक तैंतीस रो बना के रेडी की है। थर्टी थ्री रोज़ हैं और अब मैं इन्हें आपस में ऐड करने वाली हूँ। ऐड करने के लिए जहाँ से आपने स्टार्ट किया है इसे, इसके लूप को थोड़ा सा इस तरह से लेंगे। ठीक है, हल्का सा लूप को छोड़ दीजिए ऊपर की तरफ और इधर से जो फर्स्ट नंबर वाला आपका लूप है उससे अपने इस लूप को निकाल लेना है। ठीक है, एक चेन बना देंगे, एक चेन बना के अगेन वर्क को टर्न कर लेंगे। जिधर से भी आपको सीधा लगे उधर से आप वर्क कर सकते हैं। और जितनी भी यहाँ पे ऊपर आपको चेन दिख रही है, मीन्स आठ आठ हैं तो टोटल आठ हैं, तो आठ इधर आठ इधर, पह, पहले वाले में काम कर लिया है, दूसरे वाले में ऐड करेंगे, फिर ये तीसरी वाली चेन है, इधर की तीसरी और इधर की तीसरी। ठीक है, थर्ड नंबर वाली चेन में डालेंगे, लूप निकाल के सिंपल एक स्लिप स्टिच बना लेंगे। फोर्थ नंबर वाली में आगे वाले में और पीछे वाले में, दोनों साइड वाले में डालेंगे और लूप को निकाल लेंगे, फिर डालेंगे फिफ्थ नंबर वाले में। तो इस तरह से पूरे में आपको इसको ऐसे ही दोनों साइड ऐड कर देना है। और अगर आपको ऐसे ऐड करना थोड़ा सा डिफिकल्ट लग रहा है ना, तो आप चाहें तो इसे सुई धागे से भी ऐड कर सकते हैं, तो भी सुई धागे से भी ऐड इजीली हो जाएगा। ठीक है,
अब ये हो गया सिक्स नंबर का, और सिक्स नंबर के ही इधर वाले में भी डालेंगे और इसे निकाल लेंगे। इस तरह से अगर आप हेड के अराउंड की पट्टी बनाते हैं तो बहुत ही ज़्यादा अच्छी बन के रेडी होती है, बिल्कुल भी आपके बेबी को टाइट नहीं होगी। अगर थोड़ा सा आप छोटा भी बना रहे हैं, हल्का सा छोटा भी हो जा रहा है ना, तो भी वो टाइट नहीं होगा क्योंकि ये स्ट्रेचेबल होता है, आराम से आपके बेबी के हेड में चला जाएगा। तो इस तरह से मैंने पूरे में ऐड कर लिया है, ठीक है। अब एक चेन बना के धागे को यहाँ से कट कर लेंगे। तो ये देखिए इस तरह से अब इसे सीधा करेंगे। इतना बड़ा बन के रेडी हुआ है जिसमें मुझे बनाना है, स्ट्रेचेबल है, पूरा स्ट्रेच कर रहा है, आप ठीक से देख सकते हैं इसको इजीली। और अब क्या करना है आपको, यहाँ वाले में मीन्स ये रोज़ बनी हुई है ना, तो जहाँ पे आपने ऐड किया है उसके फर्स्ट नंबर वाली जो डबल क्रोशा है इसमें डालेंगे और यहाँ पे थ्रेड को ऐड करेंगे। यहाँ पे मैंने धागे को ऐड कर लिया है, येलो थ्रेड ही ऐड किया है यहाँ पे। और एक रो पहले सिंगल क्रोशा की बनाएंगे, फिर उसके बाद डिज़ाइन बनाना स्टार्ट करेंगे। तो सबसे पहले सेम प्लेस से एक चेन बना लेंगे और इसी सेम स्पेस पे डाल के एक सिंगल क्रोशा आपको बना लेनी है, ठीक है। फिर इसके बाद डबल क्रोशा है, तो देखिए डबल क्रोशा में आपको दो सिंगल क्रोशा बनानी है और एक सिंगल क्रोशा ज्वाइनिंग पॉइंट पे। तो ये है ज्वाइनिंग पॉइंट, मीन्स जहाँ से एक और दो दोनों रो की डबल क्रोशा के बीच में आपको एक स्पेस हल्का सा दिखेगा, वहाँ पे एक सिंगल क्रोशा होगी। इसके बाद यहाँ पे डबल क्रोशा है, तो डबल क्रोशा में दो सिंगल क्रोशा आपको बनानी है। फिर से ये ज्वाइनिंग पॉइंट दिख रहा है, यहाँ पे एक सिंगल क्रोशा बनाएंगे। अगेन डबल क्रोशा वाला जो पार्ट है, डबल क्रोशा में दो सिंगल क्रोशा बनाएंगे। और अगर आपको लग रहा है कि ज़्यादा है तो आप ज्वाइनिंग पॉइंट पे डबल सिंगल क्रोशा ना बनाएं, आ, सिर्फ जो डबल क्रोशा बनी हुई है उसी में सिंगल क्रोशा बना लें, ठीक है। इस तरह से बनाएंगे और पूरे वर्क में, पूरे मीन्स राउंड में ऐसे ही बना के रेडी करेंगे। इस तरह से पूरे में सिंगल क्रोशा बना के रेडी कर लिया है। और अब जो फर्स्ट वाली सिंगल क्रोशा है इसमें डालेंगे और इसे ऐड कर लेंगे। एक दो तीन, तीन चेन बनाएंगे। ये हमारी पहली डबल क्रोशा हो गई। और इस राउंड में जितनी भी आपके पास सिंगल क्रोशा है उन सब में एक एक डबल क्रोशा बना के रेडी करना है, ठीक है। सेम वही डिज़ाइन बनाने वाली हूँ जो मैंने sweater में बनाई है, बट जिनको सिर्फ Cap बनानी है, sweater नहीं बनाना है, तो उनके लिए पूरी मैं डिज़ाइन बताऊंगी इसमें कैसे बनाना है। तो जितनी भी सिंगल क्रोशा इसमें बनी हुई है सब में ऐसे ही एक एक सिंगल डबल क्रोशा बनाएंगे और वर्क के एंड पे आएंगे। तो ये देखिए यहाँ मैंने इसमें बना के रेडी कर लिया पूरे में डबल क्रोशा। थर्ड नंबर वाली चेन पे अपने वर्क को ऐड कर देंगे और अगेन यहाँ पे पहले तीन चेन बना लेंगे, ठीक है। तीन चेन, ये डबल क्रोशा हो गई। और अब ये जो फर्स्ट सेकंड वाली आपकी डबल क्रोशा है इसमें देखिएगा ऊपर से नीचे की तरफ क्रोशा हुक को डालेंगे और इसे नीचे से कवर करेंगे, फ्रंट पोस्ट की तरह बनाना है। और इसमें एक बार लूप लिया, फिर से क्रोशा हुक में लूप लेंगे, सेम स्पेस से ऊपर से नीचे की तरफ डालेंगे और डबल क्रोशा को नीचे की तरफ से कवर करते हुए ऐसे निकालेंगे, ठीक है। और ये हो गया फ्रंट पोस्ट पफ, ठीक है। पफ बन के रेडी हुआ दो लूप का। फिर से नेक्स्ट वाले में नीचे से ऊपर की तरफ क्रोशिया हुक को लेना है और ये वाली जो इसके बाद वाले डबल क्रोशिया है इसे ऊपर से कवर करना है और यहाँ पे आपको बना लेनी है back post double crochet. Again इसके बाद वाली में फ्रंट पोस्ट पफ बनेगा तो ऊपर से नीचे की तरफ क्रोशिया हुक को देखिएगा, ये ऊपर से नीचे की तरफ डाला और इसे नीचे से कवर करेंगे, ठीक है। और यहाँ पे पहला लूप लेंगे, क्रोशिया हुक में फिर से लूप लिया, फिर से ऊपर से नीचे की तरफ डालेंगे, सेम स्पेस से दूसरा लूप लेंगे। जब दो लूप हो जाएंगे तो इसे ओवर कर देंगे। ये हो गया हमारा पफ। और इसके बाद फिर नीचे से ऊपर की तरफ हुक को लाएंगे और इसे ऊपर से कवर करेंगे डबल क्रोशिया को और यहाँ पे बना लेंगे सिर्फ एक डबल क्रोशिया। तो एक बार आपको फ्रंट पोस्ट पफ बनाना है, एक बार आपको बैक पोस्ट डबल क्रोशिया, फिर front post puff, back post double crochet. Again यहाँ पे फ्रंट पोस्ट पफ बनेगा और दूसरे में बैक पोस्ट डबल क्रोशिया से पूरे वर्क को कंप्लीट करेंगे और राउंड को ओवर करेंगे। तो इस तरह से पूरे में मैंने बना के रेडी कर लिया है। और अब वर्क एंड में क्या करना है, जो यहाँ पे थर्ड नंबर वाली चेन है इसमें अपने क्रोशिया हुक को डालना है। इस वाले थ्रेड को अब आपको छोड़ देना है और यहाँ पे ऐड करना है दूसरा थ्रेड, जो भी आप कॉम्बिनेशन में लगाना चाहते हैं। मैंने यहाँ पे वाइट कलर को यूज़ किया है तो मैं वाइट थ्रेड को लगाऊंगी यहाँ पे, ठीक है। वाइट कलर का ऊन मैंने ले लिया और इससे निकाल के वाइट कलर के थ्रेड से ही इसे ओवर करना है। येलो वाले थ्रेड को खींच लेंगे, हल्का सा वाइट थ्रेड को खींच लेंगे और यहाँ पे देखिएगा ये वाला जो स्पेस है ना इसमें गार्ड बांध दीजिए टाइटली, जिससे कि आपका ये खुले ना यहाँ से। और अब यहाँ पे वर्क को स्टार्ट करेंगे। ये जो दो रो मैंने बनाई है डबल क्रोशिया की और यहाँ पे पफ की, सेम ऐसे ही फिर से बनेगा। तो अगेन यहाँ पे एक दो तीन चेन बनाएंगे एज अ डबल क्रोशिया। जो पफ वाले के पफ के ऊपर वाला डबल चेन है उसमें भी आपको डबल क्रोशिया बनानी है। फिर से ये वाले जो राउंड होगा सिर्फ डबल क्रोशिया का होगा। तो जितनी भी आपको चेन दिख रही है, मीन्स चाहे वो पफ वाली हो या फिर डबल क्रोशिया वाली, सब में आपको डबल क्रोशिया ही बनानी है। ऐसे ही डबल क्रोशिया बनाएंगे और इस राउंड को भी ओवर करेंगे, ठीक है। सबके ऊपर एक एक डबल क्रोशिया बना लेनी है। ये देखिए इस तरह से सब पे डबल क्रोशिया बनाएंगे और राउंड को ओवर करेंगे। ओके, तो इस ये राउंड भी बन के रेडी हो चुका है। और अब इस राउंड के बाद अगेन आपको पफ वाला राउंड बनाना है, ठीक है। तो सिर्फ इन्हीं दो राउंड से वर्क करना है आपको।
तो यहाँ पे बना लेंगे पहले तीन chain as a double crochet, ठीक है। फिर जस्ट इसके बाद वाले में यहाँ पे ऊपर से नीचे की तरफ क्रोशिया हुक को डालेंगे और सेम वैसे ही दो बार लूप लेते हुए फ्रंट पोस्ट पफ बनाएंगे। नेक्स्ट वाले में बैक पोस्ट डबल क्रोशिया, ऊपर से नीचे की तरफ सॉरी नीचे से ऊपर की तरफ क्रोशिया हुक को लेंगे, ऊपर से कवर करेंगे डबल क्रोशिया को और एक डबल क्रोशिया बना लेंगे। अगेन इसके बाद वाले में फ्रंट पोस्ट पफ बनाएंगे जिसमें दो लूप लेना है आपको, और इसके नेक्स्ट वाले में बैक पोस्ट डबल क्रोशिया। तो अगेन एक बार फ्रंट पोस्ट डबल पफ और एक बार बैक पोस्ट डबल क्रोशिया। इस तरह से आपको बनाना है। हर दो रो के बाद धागे को चेंज करना है। कैसे चेंज करना है वो भी मैंने अभी आपको बता दिया है। सेम प्रोसेस को रिपीट करते हुए पहले कुछ राउंड्स ऐसे ही बना के रेडी कर लेंगे, फिर मैं बताती हूँ एंड में आपको इसे बंद कैसे करना है। मैं घटाऊंगी या नहीं घटाऊंगी या फिर डायरेक्ट ही इसे बंद करूंगी वो मैं लास्ट में आपको बताती हूँ। तो मैं कितने राउंड बनाऊंगी ये भी अभी आपको पूरा बना लेती हूँ, फिर आपको दिखाती हूँ, ठीक है।
तो ये देखिए यहाँ मैंने इसमें इतना बना के रेडी कर लिया है और एक दो तीन चार, ठीक है, चार पूरे पूरे बनाए हैं जिसमें टोटल आठ रोज़ हो गई हैं और नाइन्थ नंबर रोज़ मैंने आ, बना ली है जिसमें सिर्फ डबल क्रोशिया बनानी थी।
तो यहाँ इतना बनाने के बाद अब इसमें क्या करेंगे, नौ नाइन्थ नंबर वाला जो पार्ट है मीन्स डबल क्रोशिया वाला सेक्शन वो मैंने बना लिया है। अब इसमें हमें घटाना स्टार्ट करना है। तो घटाने के लिए तीन चेन बना लेंगे पहले, तीन chain as a double crochet. और अब जो पफ बनाएंगे ना वो हमें बना लेना है दो को एक करते हुए। जैसे ये दो डबल क्रोशिया हमने एक की, अब यहाँ पे सेम वैसे ही फ्रंट पोस्ट पफ बना लेंगे। ओके, वैसे ही जो दो डबल क्रोशिया है उसमें दोनों को एक करते हुए एक डबल क्रोशिया बनाएंगे। फिर से दो डबल क्रोशिया है तो दोनों को एक करते हुए पफ बनाएंगे। दो डबल क्रोशिया है तो दोनों को एक करते हुए बैक पोस्ट डबल क्रोशिया बनाएंगे। ओके, इस तरह से बनाएंगे और पूरे राउंड को ओवर करेंगे।
तो इस तरह से पूरा राउंड बना के रेडी कर लिया है
और अब थोड़ा ही बचा है। अगेन इस राउंड में पहले आपको जितनी भी आपको पैटर्न दिख रहे हैं सब में एक एक डबल क्रोशिया बना लेनी है, ठीक है, चाहे वो डबल क्रोशिया हो, फ्रंट पोस्ट पफ हो या फिर बैक पोस्ट डबल क्रोशिया हो। तो इस राउंड में सब में एक एक डबल क्रोशिया बनाएंगे और नेक्स्ट राउंड में फिर से जैसे आपने दो दो का घटाते हुए दो को लेते हुए पफ बनाया है, फिर दो को लेते हुए डबल क्रोशिया बनाई है, सेम वैसे ही आपको इसके बाद वाला भी राउंड बना लेना है, ठीक है। इस राउंड में कुछ नहीं घटाना है, सब में एक एक डबल क्रोशिया बनाएंगे। इसके बाद वाले राउंड में फिर से ऐसे ही घटा के रेडी करेंगे।
इस तरह से पूरा मैंने बना के रेडी कर लिया। एंड में ये जो एंड वाली रो है इसमें भी पूरे में आपको डबल क्रोशिया बनानी है, जैसे आ, इसके बाद बनाई थी सेम वैसे ही इसमें भी डबल क्रोशिया बना लेनी है, ठीक है। धागे को कट कर लेना है और धागे में आपको सुई डाल देनी है।
और ये जो आपने कट किया लूप है आपका, उससे पहले इसे निकाल के बांध लेना है। ओके, और अब यहाँ से आपको इस तरह से जो चेन है, फिर से देखिएगा, ये जो ऊपर वाली चेन है इसमें थ्रेड को डालेंगे, निकाल लेंगे, दूसरे थ्रेड दूसरी चेन में डालेंगे, निकाल लेंगे, फिर तीसरी चेन में डालेंगे, निकाल लेंगे, चौथी चेन में डालेंगे, निकाल लेंगे। जितने भी चेन्स हैं आपके पास उन सब में आपको ऐसे ही डालते हुए निकालते जाना है, ठीक है। ये देखिए, ये हमारी चेन है, ऊपर वाली इससे निकाला, फिर घुमा के इससे निकाला, फिर इससे निकाला। इस तरह से जितनी भी चेन है सब में आ, सब में ऐसे ही निकाल लेना है पूरे में। तो इस तरह से पूरे में निकाल लिया है। धागे को बीच की तरफ से नीचे की तरफ ले आइए और जितना टाइट हो सकता है ना इस धागे को यहाँ से खींच लीजिए। ये देखिए, ये मैं यहाँ पे ये मेरा धागा निकला हुआ है और इसे टाइटली खींच लेंगे तो ये आपका जो बीच वाला पार्ट है वो थोड़ा और छोटा हो जाएगा। ये देखिए, ये यहाँ से इतना हो गया। अब इसे आपको इसी में अंदर से हल्का सा सिल लेना है और अगर आप इसमें लगाना चाहते हैं पॉम पॉम वगैरह तो पॉम पॉम भी लगा सकते हैं, वो भी देखने में बहुत ज़्यादा खूबसूरत लगता है अगर बीच में पॉम पॉम लगा होता है। और अगर नहीं लगाना चाहते हैं तो डायरेक्ट ऐसे ही सिल लें। और अगर आपको पॉम पॉम लगाना है तो आप इसे सिले नहीं, इतना हिस्सा छोड़ दें <coughs> सॉरी, और इसी में आपको बीच में से पॉम पॉम लगा लेना है। तो पॉम पॉम में क्या होता है ना, थोड़ा सा बच्चों को ऊपर के साइड में हल्का सा गड़ता है, इसलिए मैंने इसमें पॉम पॉम नहीं लगाया है, बट आपकी चॉइस है, बट आप लगाना चाहते हैं तो लगा सकते हैं। इससे इस तरह से पूरा मैंने इसे सिल दिया है। धागे को कट कर लेना है और कट करके इसे पूरा कंप्लीट करना है। तो मैं कट कर लेती हूँ, फंस गया है मेरा धागा, मैं कट करके फिर आपको दिखाती हूँ। तो ये देखिए, इस तरह से मैंने इसे सिल भी लिया है और अब ये पूरा बन के रेडी है। ये फ्रंट साइड है और अगर आपको अंदर के साइड में दिखाऊं तो अब ये सब जो थ्रेड है ये आपको अंदर की तरफ कर देना है और जहाँ पे मैंने सिला है उसका थ्रेड मैंने अंदर कर दिया है। और अब ये Cap पूरी तरीके से बन के रेडी है। बहुत ही खूबसूरत और प्यारा सा ये पैटर्न लग रहा है। I hope आपको पसंद आ रहा होगा। स्ट्रेचेबल बहुत ज़्यादा है, खुद आप देख सकते हैं कितना ज़्यादा ये स्ट्रेचेबल है। तो इस तरह से आपको ये कैसी पसंद आई, पसंद आई कि नहीं आई मुझे ज़रूर बताइएगा। मैं मिलूंगी कुछ नए आइडियाज़ के साथ नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए bye bye, thank you and have a nice day.